शुशान सिंग राजपूत की मोत ने उनकी एक्स कल्फरंड अंकिता लोखंडे को गहरा सब्बा दिया है इस गम से उबरने में अंकिता लोखंडे ने डेड़ महीने का समय लगा दिया खुद को समालने के बाद अंकीता लोखंडे अब शुशान सिंगराजपूत के बाद में एक के बाद एक खुला से कर रही है कुछ समय पहले ही अंकीता ने बताया कि शुशान सिंगराजपूत अपने करेर को लेकर कितने गंभीर और इमोशनल थे छोटी छोटी बाते भी शुशान सिंग राजपूत को बड़ी आस्तानी से परिशान कर देती थी एक न्यूर चानल को दिये इंट्रव्यू में अंकिता लोखंडे ने बताया जब भी शुशान सिंग राजपूत के बारे में कोई भी बुरी खबर लिखी जाती तो वो तुरंत परिशान हो जाता अफवाहों से शुशान सिंग राजपूत को बहुत डर लगता था उस समय फैंस मेरे और उनके रिष्टे के बारे में बात करते थे शुशान्त को लोगों की ये बाते भी पसंद नहीं आती थी रिलेशन्शिप की बाते सुनकर वो अपसट हो जाता था आगे अंकेता लोखने ने कहा शुशान्जिंग राजपूत एक छोटे से गाउं का रहने वाला था उसने अपनी महनत पर इंडस्ट्री में एक नई पहचान बनाई थी ऐसे में शुशान्जिंग राजपूत के लिए उसकी इमिज अच्छी होना बहुत ज़रूरी था उसने काम्याबी अपने दम पर हासल की शुशान्जिंग राजपूत को अपने फैंस के साथ चैट करने में बहुत मज़ा आथा शुशान का मानना था कि वो केवल उसके फैंस ही कि केवल उसके फैंस ही वो सहारा है जने के दम पर वो सफलता की सीड़ी चट सकता था अंकिता ने बताया शुशान सिंग राजपूत ने इंडस्टी में किसी को Godfather नहीं बनाया शुशान के फैंस ही उनके लिए सब कुछ थे वो अपने फैंस से बहुत प्यार करता था वो जानना चाहता था कि उसके बारे में वो क्या सोचते हैं अगर फैंस से उसके बारे में गलत सोचेंगे तो वो अकेला रह जाएगा अगर आपको ये रिपोर्ट पसंदा आई तो उसे लाइकों शेयर करें साथ ही अपने व्यूज़ हमें कमेंट करके जरूर बताएं